फ्रेंड्स, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ एक बार फिर से आप सबका। आज हम लोग बनाएंगे Aalumethi की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और मेरी बहुत ही फेवरेट सब्ज़ी है ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो मैंने ले लिया है फ्रेश मेथी और अब हम लोग इसमें से पत्तों को निकालेंगे। तो पत्तों को इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे और जो नर्म उसकी डंठल है उसको भी हम लोग हल्का सा ऊपर से तोड़ के निकालेंगे, वो पक जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जो मोटी डंठल है उसे फेंक देंगे। तो इस तरह से सारा हम लोग इस तरह से निकाल लेंगे मेथी को। और पत्तों को मैंने इस तरह से निकाल लिया है। तो इसे हम लोग दो बार पानी में वॉश कर लेंगे ताकि अच्छे से इसकी मिट्टी वगैरह साफ़ हो जाए। और इसे किसी कपड़े से पोंछ लेंगे इसके ऊपर के पानी को और इसे हम लोग कट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद एक पैन लेंगे और गर्म पैन में मैंने mustard oil यूज़ किया है, जो कि आधा कप है सरसों का तेल। और सरसों के तेल में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है मेथ, Aalumethi की सब्ज़ी में। इसमें कम से कम बारह लहसुन की कलियों को मैंने चॉप करके डाल दिया है। दो से तीन हरी मिर्च को डाल देंगे, इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। और उसके बाद एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने काट के इसमें डाल दिया और इसे भी हम लोग फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर तक फ्राई कर लेने के बाद इसमें मैंने एक medium size के टमाटर को काट के डाल दिया है। वो मैं सॉरी मैं आपको दिखला नहीं पाई, लेकिन मैंने एक बड़े medium size के टमाटर को काट के इसमें डाला है। तो टमाटर को भी इसमें पका लेंगे हल्का सा। उसके बाद उसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम लोग पकाएंगे, हल्का हल्का फ्राई करते रहेंगे इसे। टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं हमारे थोड़े से। तो इसमें मैंने दो medium size के आलू को छील के काट के इसमें डाल दिया है। और अब कटी हुई मेथी को, मेथी के पत्तों को भी इसमें डाल देंगे। सारे मेथी के पत्तों को डाल देने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। Aalumethi की सब्ज़ी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं होती है। और आधा ग्लास पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है ताकि इसमें अब हम लोग मेथी को अच्छे से पका सकें। इसे मिक्स कर लेंगे और अब इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम में इसे पकने देंगे।
तो फ्रेंड्स बीच बीच में इसे खोल करके हम लोग चला लेंगे। और देखिए मेथी से इतना पानी जो है वो निकल आया है। जो पानी हमने डाला था उससे ज़्यादा हो गया है पानी। तो लो फ्लेम में इसे पकने देंगे। और अब लगभग मेथी और आलू हमारे गल चुके हैं तो इसे अब हम लोग फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। फ्राई करते रहेंगे और अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद इसे हम लोग इस तरह से सर्व करेंगे किसी प्लेट में। बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं, जो एक्स्ट्रा पानी था सूख चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर Aalumethi की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। तो मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.